नमस्कार, UNIVERSAL TECHNICAL CLASSES में आप सभी का हार्दिक स्वागत दोस्तों। जिन अभ्यर्थियों का टेक्निकल हेल्पर में एग्ज़ाम बाकी था उनका जो है आज परीक्षा डेट जारी हो चुकी है दोस्तों। 21/10/2022 आज की डेट में जो है नोटिस जारी किया है। एग्ज़ाम डेट कब होगी और किन सेंटरों पे होगी देखिए। जयपुर, अजमेर, जोधपुर विद्युत वितरण निगमों में तकनीकी सहायक तृतीय पद के भर्ती हेतु 27/8/2022 को मुख्य परीक्षा तकनीकी कारणों से निम्न केंद्रों पर आवंटित अभ्यर्थियों के संबंध में निरस्त की जाती है। कौन कौन से छह केंद्र बताए गए हैं जिस पर परीक्षा निरस्त की गई? पहला है Kanpur institute of management and professional studies K I M P S Jaipur. दूसरा है शंकरा इंस्टीट्यूट जयपुर में। थर्ड नंबर है B K I T online centre जो है कोटा में। चार नंबर है Rukmini Devi online exam centre Jaipur. पाँच है Utkarsh institute of technology Jaipur. छः नंबर है तक्षशिला बिजनेस स्कूल जो है दोस्तों, ये ध्यान रखना है। उसके बाद किन का एग्ज़ाम दोबारा होगा, किन अभ्यर्थियों का एग्ज़ाम दोबारा नहीं होगा, ये मैंने पहले भी बता दिया था। जिन अभ्यर्थियों की अटेंडेंस लग चुकी है उनका एग्ज़ाम इन सेंटरों पर, ये जो छः सेंटर हैं दोस्तों इसके बारे में बताया गया, इन पर कुछ अभ्यर्थियों के एग्ज़ाम हो चुके थे, कुछ बच्चों के नहीं हुए, किसी का जो है कुछ चीज़ें जो है सबमिट नहीं हुई, उसी से संबंधित में क्या बोला गया है। इसके अतिरिक्त निम्न अनुक्रमांक नीचे रोल नंबर दिए गए हैं जिनके द्वारा बिना आइरिस जांच यानी कि उनका रेटिना स्कैन नहीं हुआ, बिना फोटो खिंचवाए परीक्षा केंद्र छोड़ दिया गया था, उन अभ्यर्थियों की भी परीक्षा जो है रद्द की जाती है। अगर किसी का जो है परीक्षा के समय उसकी आइरिस जांच होगी, रेटिना स्कैन हो गया, उसकी फ़ोटो खिंचवाई गई थी परीक्षा केंद्र पर और उसका जो है बायोमेट्रिक हो चुका है, तो उसका एग्ज़ाम दोबारा नहीं होगा। ये अभ्यर्थियों के एग्ज़ाम दिए गए हैं और उनके जो है रोल नंबर दिए गए हैं यहाँ पर दोस्तों। अभ्यर्थियों के किन किन का होगा ये देखिए, ये लगभग 11 कैंडिडेट हैं दोस्तों, ये रोल नंबर है जिनके, ये अपने रोल नंबर देख लीजिए। इन अभ्यर्थियों का दोबारा एग्ज़ाम होगा दोस्तों, याद रखना। ये लगभग टोटल 11 कैंडिडेट बताए गए हैं यहाँ पर जिनका एग्ज़ाम इन छः सेंटरों पर ही जिन्होंने दिया था उनका ये चीज़ें सबमिट नहीं होने के कारण जो है वापस रद्द करके उनका वापस एग्ज़ाम होगा दोस्तों, ध्यान रखना। नेक्स्ट अगर हम बात करें उपरोक्त समस्त अभ्यर्थियों की मुख्य परीक्षा वापस कब होगी? 2/11/2022, ये ध्यान रखना है। यहाँ पर दिया गया 2/11/2022, यानी कि जो है हमारे पास 2 नवंबर 2022 को होगी दोस्तों। जयपुर स्थित परीक्षा केंद्रों पर आयोजित की जाएगी। संबंधित अभ्यर्थियों के प्रवेश पत्र निगम की वेबसाइट पर 31 अक्टूबर 2022 को उपलब्ध हो जाएंगे और ये वेबसाइट दी गई है यहाँ पर दोस्तों, ध्यान रखना। और जिन अभ्यर्थियों का एग्ज़ाम बाकी है वो अच्छे से तैयारी कीजिए, अभी भी उनके पास जो है दोस्तों लगभग 10 दिन का समय है, अच्छी तैयारी हो सकती है दोस्तों। और जिनके एग्ज़ाम जो है यहाँ पर रोल नंबर दिए गए हैं दोस्तों, वो भी बच्चे अपनी तैयारी का ध्यान दीजिए, ये ध्यान रखना है। ठीक है, धन्यवाद।